Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे लेक्चर नंबर टेन में contribution of agriculture to the national economy, employment and output. तो मतलब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि हमने जो Agriculture वाला जो चैप्टर पूरा पढ़ लिया है कि इसका कंट्रीब्यूशन क्या है। कंट्रीब्यूशन का मतलब इसका क्या योगदान है, हमारी इकोनॉमी में क्या योगदान है, हाँ, Employment में क्या योगदान है, आउटपुट में क्या योगदान है, ठीक है, मतलब I mean GDP में इसका क्या इंपॉर्टेंस है, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। देखो सिंपल सी बात है, आपको पता है अभी भी हमारी मोस्ट ऑफ the population, ज़्यादातर जो पॉपुलेशन इंडिया में अभी भी किस पर डिपेंड रहती है, Agriculture पर डिपेंड रहती है, ठीक है। हालाँकि एक समय था जब देश हमारा आज़ाद हुआ था तो जनरली अपनी जो जीडीपी का ज़्यादातर जो पोर्शन होता था, जीडीपी में मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो देश की पूरी नेशनल इनकम होती है उसको जीडीपी कहते हैं, ठीक है। तो जीडीपी में सबसे ज़्यादा स्टार्टिंग में जब देश आज़ाद हुआ था तो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका होता था, Agriculture का। हालाँकि आज की डेट में इसका कंट्रीब्यूशन लगातार गिरता जा रहा है। अब जो सेकेंडरी सेक्टर है और टर्सरी सेक्टर है उसका कंट्रीब्यूशन बढ़ रहा है। फिर भी हम अगर Employment की बात करें तो फिर भी अभी भी Employment के अगर केस देखें तो अभी भी देश में ज़्यादातर लोग किससे जुड़े हुए हैं, Agriculture से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो Agriculture जो है हमारे देश की इकोनॉमी की एक प्रकार से रीढ़ की हड्डी है, ठीक है। और अब ये आज, आज की डेट में देखा जा रहा है कि 1951 के बाद इसका Agriculture का जो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है वो लगातार क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। सिंपल सी बात है, जब एक सेक्टर में कंट्रीब्यूशन कम होगा तो दूसरे सेक्टर में और तीसरे सेक्टर में अपने आप कंट्रीब्यूशन बढ़ जाएगा। तो शुरू शुरू में देश का जो जितनी भी जीडीपी होती थी उसमें प्राइमरी सेक्टर, आपको सबको पता है Agriculture कौन से सेक्टर में आता है, प्राइमरी सेक्टर में आता है, ठीक है। इकोनॉमिक्स में आपने पढ़ लिया होगा। तो जब देश आज़ाद हुआ था तो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन प्राइमरी सेक्टर का ही रहता था, पर उसके बाद जैसे जैसे देश ने प्रोग्रेस करी तो वैसे वैसे सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बढ़ने लगा। आपको पता होगा हमने फाइव ईयर प्लान बनाना स्टार्ट किया था और फाइव ईयर प्लान्स में फिर इंडस्ट्री पर फोकस किया था और Agriculture पर भी फोकस किया था। बहुत सारी सर्विसेज भी आज की डेट में क्रिएट हो गई हैं। तो 1951 के बाद लगातार Agriculture सेक्टर का जो है ट्रेंड वो है जीडीपी में कम होता जा रहा है। एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ कि प्लानिंग कमीशन कब बना था, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। और प्लानिंग कमीशन का सबसे पहला हेड कौन था ये भी आपको बताना है, ठीक है। चलो तीसरा क्वेश्चन और दे देता हूँ, प्लानिंग कमीशन की जगह पर भारत में आज की डेट में क्या बन गया है, ओके। तो 2010 और 11 की अगर हम बात करें तो about 52% of total workforce was employed by the farm sector. मतलब अपने इंडिया में जितनी भी वर्कफोर्स है, मतलब जितने भी काम करने लायक लोग हैं, जो जिसको हम कह सकते हैं वर्कफोर्स, ये काम कर सकते हैं, तो उसका 52% लोग कहाँ पर जुड़े हैं, Agriculture में जुड़ रहे हैं। सोचो अभी भी देश में सबसे ज़्यादा मतलब जो Employment जो है कौन से सेक्टर में है, प्राइमरी सेक्टर में ही है, Agriculture सेक्टर में ही है। मगर दुख की बात यह है कि जीडीपी में इसका कंट्रीब्यूशन क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। तो भारत की आधी से ज़्यादा जो पॉपुलेशन है आज की डेट में उसके सर्वाइवल के लिए, अपने मतलब रहने के लिए, जीने के लिए किस पर डिपेंड रहती है, Agriculture पर रहती है, ठीक है। मगर Agriculture में आपको पता है बहुत सारी समस्याएँ आ रही हैं आज की डेट में। Agriculture, Agriculture में प्रोडक्शन बहुत कम आ रहा है, जीडीपी में इसका योगदान बहुत कम हो रहा है, जबकि ज़्यादातर पॉपुलेशन किस पर डिपेंड है, Agriculture पर डिपेंड है।
तो इसके लिए सरकार ने कई स्टेप्स ली। सरकार ने क्या ली, बहुत सारी स्टेप्स ली सो that agriculture में प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके, Agriculture में प्रॉफिट को बढ़ाया जा सके, Agriculture के शेयर को जीडीपी में बढ़ाया जा सके। तो efforts taken by government to modernise agriculture. सरकार ने कौन-कौन से एफर्ट्स लिए हैं, कौन-कौन से प्रयास किए हैं सो that agriculture में, आ, सुधार किया जा सके, मॉडर्नाइज किया जा सके और उसमें आउटपुट को बढ़ाया जा सके, उसके प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके। तो सबसे पहले तो सरकार ने एक Indian Council of Agriculture Research, ध्यान रखना Agriculture से संबंधित रिसर्च करने के लिए एक इंस्टीट्यूट बना दिया आई सी ए आर, और कई सारी एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ खोल दी सो that agriculture से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी जा सके, Agriculture से रिलेटेड एजुकेशन यहाँ पर दी जा सके। उसके लिए Indian Council of Agriculture Research और Agriculture यूनिवर्सिटीज़ खोल दी देश में कई जगह पर। वेटरिनरी सर्विसेज आप समझते हुए जानवरों के जो डॉक्टर होते हैं उनको वेटरिनरी के डॉक्टर कहते हैं। तो वेटरिनरी सर्विसेज का मतलब है जानवरों की जो मतलब सर्विसेज होती हैं जानवरों के लिए, ठीक है, पशुओं के लिए, कैटल्स के लिए, उसको बोलते हैं veterinary services. Veterinary services and animal breeding centres and horticulture development, इन पर भी सरकार फोकस कर रही है। ब्रीडिंग सेंटर बना रही है, मतलब अच्छी अच्छी नस्ल की गाय, भैंस, बकरी, ये सारी चीज़ें डेवलप की जा सकती हैं। हॉर्टिकल्चर आप समझते हो जो सिंगल क्रॉप ग्रो की जाती है, रबर, कॉफ़ी, टी, इसके डेवलपमेंट पर सरकार फोकस कर रही है। और मीटियोरोलॉजी, वेदर फोरकास्टिंग, इससे संबंधित चीज़ों में भी सरकार रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रही है कि कैसे मतलब जो मौसम होता है, जलवायु जो होती है, हमारा क्लाइमेट जो होता है, इसका हमारी Agriculture पर इम्पैक्ट पड़ता है। तो इससे संबंधित भी, संबंधित भी सरकार क्या कर रही है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रही है इस फील्ड में भी। और रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे इंप्रूव किया जाए, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है गाँव के जो सड़कें हैं, गाँव में जो मतलब ड्रेनेज सिस्टम है, गाँव में स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हैं, गाँव में इलेक्ट्रिसिटी, इन सब चीज़ों को कैसे इंप्रूव किया जा सके, इन सब चीज़ों पर सरकार क्या कर रही है, फोकस कर रही है। अब एक अलार्मिंग सिचुएशन, मतलब एक बड़ी मतलब कह सकते हो एक मतलब चिंता का विषय है। क्या चिंता का विषय है? तो आज की डेट में अपना देश आपको पता है ग्रो कर रहा है, अपने देश की इकोनॉमी बहुत ज़बरदस्त अच्छी तरह से ग्रो कर रही है। मगर दुख की बात यह है कि जितनी तेज़ गति से हमारे देश की इकोनॉमी ग्रो कर रही है, उतनी तेज़ गति से Employment अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट नहीं हो पा रही हैं। ये बड़ी समस्या है। और साथ ही साथ में हमारा जो Agriculture का जो स-, जो ग्रोथ रेट है, Agriculture की ग्रोथ रेट लगातार क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है, जिसका प्रभाव सीधा-सीधा हमारे किसान भाइयों पर पड़ता है, ठीक है। Though the GDP growth rate is increasing over the years, it is not generating sufficient employment opportunities in the country. हालांकि हमारे देश में जीडीपी की ग्रोथ रेट बढ़ रही है, हमारे देश की इकोनॉमी की ग्रोथ रेट हर साल बढ़ती जा रही है, मगर इसके बढ़ने के साथ साथ जॉब्स क्रिएट नहीं हो रहे हैं। मतलब कह रहे हैं कि हम ग्रोथ तो कर रहे हैं, देश डेवलप तो हो रहा है, मगर ऐसा डेवलपमेंट हो रहा है जहां पर जॉब क्रिएट नहीं हो रही, बस डेवलप हो रहा है। तो इसको हम बोल सकते हैं जॉबलेस ग्रोथ। कैसी ग्रोथ हो रही है भारत में अभी? जॉबलेस ग्रोथ हो रही है। ग्रोथ तो हो रही है मगर जॉब क्रिएट नहीं हो रही है, तो ये बड़ी चिंता की विषय है। The growth rate in agriculture has been deaccelerating, which is alarming situation. तो आज की डेट में अगर आप देखो Agriculture सेक्टर में जो ग्रोथ रेट है वो क्या हो गई है, कम हो गई है।
Problems faced by Indian farmers. अब भारतीय किसानों के सामने क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं? तो भैया भारतीय किसानों के सामने जो सबसे बड़ी समस्या है वो है इंटरनेशनल मार्केट से कंपटीशन करना। आज की डेट में आपको पता है दुनिया हो चुकी है ग्लोबलाइज्ड। क्या हो चुकी है? दुनिया ग्लोबलाइज हो चुकी है। ग्लोबलाइज्ड होने का मतलब हर देश आपस में मतलब जनरली एक दूसरे से क्या हो चुके हैं, कनेक्ट कनेक्ट हो चुके हैं, इंटरकनेक्टेड हो चुके हैं। तो अब हमारे भारतीय किसानों को इंटरनेशनल मार्केट में कॉम्पिटिशन करना पड़ेगा, ठीक है। कई देश जो हैं सस्ते में यहाँ पर प्रोडक्ट भेज रहे हैं, तो उसकी वजह से हमारा जो डोमेस्टिक डिमांड है जो हमारे प्रोडक्ट की वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो पहली चीज़ तो यही है, इंटरनेशनल मार्केट से हमें कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है। और हमारे भारत के आज भी बहुत सारे किसान प्रिमिटिव मेथड्स यूज करते हैं Agriculture के। प्रिमिटिव मेथड्स का मतलब अभी भी हम पुराने तरीके से Agriculture करते आ रहे हैं। कई सारे कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ पर Agriculture को पूरी तरह से मॉडर्नाइज कर दिया गया है, मशीनों का आविष्कार हो रहा है, मतलब मशीनों का इस्तेमाल हो रहा है वहाँ पे, हाई यील्डिंग वेराइटी सीड्स का इस्तेमाल हो रहा है वहाँ पर, नई नई टेक्निक्स का इस्तेमाल हो रहा है। हम अभी भी पुराने तरीके से खेती करने में लग रहे हैं, ये भी समस्या है। साथ ही साथ में सरकार का जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट है, पब्लिक इन्वेस्टमेंट का मतलब है सरकार जो मतलब इन्वेस्ट करती है उसको हम बोलते हैं पब्लिक इन्वेस्टमेंट। तो सरकार ने भी पब्लिक इन्वेस्टमेंट कम कर दिया Agriculture में, specially irrigation, power, rural roads, market, mechanisation, इस पर भी सरकार का कम फोकस है, जिसकी वजह से किसानों की हालत क्या हो रही है, ख़राब हो रही है। साथ ही साथ में किसानों, किसानों को पहले क्या है, फर्टिलाइजर्स जिसको हम बोलते हैं खाद बीज, जैसे यूरिया, डीएपी आपने सुना होगा। तो सरकार इनकी खरीद पर किसानों को क्या देती थी, सब्सिडी देती थी। अब सब्सिडी सरकार ने देना कम कर दिया। सब्सिडी का मतलब क्या होता है, अब मैं एक एग्जांपल देके समझाता हूँ। सपोज आप नाइन हंड्रेड रुपये का एक यूरिया का एक कट्टा लेकर आए, ठीक है, एक मतलब यूरिया का एक बैग लेके आए जिसमें यूरिया भरा हुआ है, नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड रुपये का है। अब क्या होता था, सरकार बोलती थी कि आप दुकानदार से नाइन हंड्रेड में खरीद लो, हम क्या करेंगे आपको मान लो पाँच सौ रुपये आपके अकाउंट में डाल देंगे। तो सरकार ने जो आपको पाँच सौ रुपये दिए उसको हम बोलते हैं सब्सिडी। तो सरकार ने अब सब्सिडी देना क्या कर दिया, कम कर दिया, जिसकी वजह से Agriculture के प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है वो क्या हो गई है, बढ़ गई है। साथ ही साथ में सरकार ने इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दी। इंपोर्ट ड्यूटी क्या होता है, आप आपको बताएँ, दो देशों के बीच में जो ट्रेड होता है उसको हम इंटरनेशनल ट्रेड बोलते हैं। मान लो इंडिया से हम इंग्लैंड में कुछ भेज रहे हैं तो हम कह रहे हैं एक्सपोर्ट कर रहा है इंडिया। मान लो इंग्लैंड से इंडिया में कोई चीज़ आ रही है तो उसको हम बोलते हैं इंपोर्ट। तो इंपोर्ट पर जो टैक्स लगता है उसको बोलते हैं इंपोर्ट ड्यूटी। अब सरकार ने क्या कर दिया, इंपोर्ट ड्यूटी को कम कर दिया है। तो इससे क्या होगा, बाहर से जो सामान आ रहा है इंडिया में वो सस्ता पड़ेगा। और वो इतना, कई बार क्या होता है, वो इतना सस्ता हो जाता है कि हमारे देश में जो चीज़ें बनी हुई हैं, हमारे देश में जो गेहूँ पैदा हुआ है या फिर अपने Agriculture प्रोडक्ट पैदा हुए हैं, वो महंगे पड़ते हैं और बाहर के सामान सस्ता पड़ता है। तो हमारे जो भारत के जो कंज्यूमर्स हैं वो बाहर वाले सामान को ख़रीदते हैं, जिसकी वजह से हमारे सामान की डिमांड क्या हो जाती है, कम हो जाती है और इसका सीधा प्रभाव पड़ता है हमारे किसानों पर। तो इम्पोर्ट ड्यूटी कम करना ये भी एक समस्या है।
और आज की डेट में आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगी, बहुत सारे किसान आज की डेट में इंटरेस्टेड नहीं है खेती करने में, तो ये और ज़्यादा चिंता की विषय है। अब आपको पता है हर कोई मतलब किसान वाला काम नहीं करना चाहता है क्योंकि इसमें प्रॉफिट इतना ज़्यादा रहा नहीं है। और दूसरी चीज़ है कि पॉपुलेशन बढ़ गई है, डिमांड बढ़ गई है, खर्चे बढ़ गए हैं। तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा लोग बाग जो है सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर में मूव कर रहे हैं। किसान भी चाहता है कि उसका बेटा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने या सर्विस में जाए, वो खेती ना करे। तो ये, ये और समस्या देखने को मिल रही है कि यहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट ना होने की वजह से किसान भी यहाँ से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं। इसलिए मतलब आपको देखने को मिलेगा कि Agriculture का प्रोडक्शन फर्दर कम हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बस इतना ही। अगले लेक्चर में हम अगले टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। लगभग ये चैप्टर अपना फिनिश हो चुका है, एक दो वीडियो और आएंगे उसके बाद चैप्टर फिनिश हो जाएगा। So thank you, thank you so much, keep learning, keep enjoying and God bless you all.